निम्नलिखित में से किस वर्ष में जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? 1965, 1985, 1999, 2005। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी, 1999 में उनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। जयप्रकाश नारायण की बात करें हम लोग तो उनको भारत छोड़ो आंदोलन के नायक के रूप में भी नायक के रूप में भी यहाँ पे जाना जाता है। संपूर्ण क्रांति का नारा जयप्रकाश नारायण के द्वारा ही यहाँ पे दिया गया था, जब 1970 के दशक के मध्य में इंदिरा गांधी के विरुद्ध विपक्ष का नेतृत्व करने के लिए उन्हें याद किया जाता है, उसी समय उनके द्वारा संपूर्ण क्रांति का नारा दिया गया था। उनकी यहाँ पे जीवनी जो लिखा गया, उनकी जीवनी जो लिखा गया रामवृक्ष बेनीपुरी के द्वारा, जो कि उनके राष्ट्रवादी मित्र और हिंदी साहित्य के लेखक भी थे रामवृक्ष बेनीपुरी। 1999 में जैसा भी मैंने मेंशन किया, 1999 में उन्हें मरणोपरांत उनकी सामाजिक सेवा के लिए भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया। उन्हें मिलने वाले अन्य पुरस्कारों में देखा जाए तो 1965 में लोक सेवा के लिए उनको यहाँ पे मैग्सेसे मैग्सेसे पुरस्कार भी यहाँ पे दिया गया था। नीचे आप लोग कमेंट करेंगे बिहार के और किन किन लोगों को मैग्सेसे पुरस्कार मिला हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा वंश कबीला वज्जी महाजनपद से संबंधित है? वंश या फिर कबीला वज्जी महाजनपद से संबंधित है। नंबर वन है यहाँ पे विदेह वंश, लिच्छवी वंश, इसके अलावा है यहाँ पे वैभसिक वंश। यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा देखेंगे तो विदेह वंश, इसके अलावा हो जाएगा यहाँ पे लिच्छवी वंश। इस प्रकार देखेंगे तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सिर्फ ए और बी, सिर्फ ए और बी। देखा जाए यहाँ पे वज्जी महाजनपद के अंदर तो लगभग तीन प्रमुख कुल थे जिनमें कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे कि नंबर वन यहाँ पे हो जाएगा ज्ञात्रिक, तीनों को नाम आप लोग ध्यान में रखेंगे, ज्ञात्रिक, उसके अलावा यहाँ पे हो जाएगा विदेह और उसके अलावा हो जाएगा यहाँ पे लिच्छवी। लिच्छवी ज्ञात्रिक वंश की बात करें तो यह कब कबीला देखा जाए तो भगवान महावीर का घर था, उनके पिता इसी कबीले के मुखिया थे, महावीर महावीर। उसके बाद यहाँ पे आता है विदेह वंश, इसका उल्लेख करने वाला पहला ग्रंथ देखा जाए तो यजुर्वेद है। यजुर्वेद में इसका उल्लेख देखने के लिए मिल जाएगा। इस राज्य की राजधानी जनकपुर थी जो वर्तमान में नेपाल में स्थित है। तीसरा यहाँ पे हो जाएगा लिच्छवी वंश। यह वज्जी वंश का सबसे शक्तिशाली कबीला था, इसका नाम आप लोगों ने जरूर सुना ही होगा। शक्तिशाली कबीला था, वैशाली इसकी राजधानी हुआ करती थी। भगवान महावीर का जन्म देखा जाए तो वैशाली के वैशाली के कुनग्राम में हुआ था। उनकी माँ एक लिच्छवी राजकुमारी जो कि राजा चेतक की बहन थी।
लोमस ऋषि गुफा का निर्माण किसके काल में हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, bpsc इस प्रश्न को पूछ सकता है। लोमस ऋषि गुफा का निर्माण किसके काल में हुआ था? समुद्रगुप्त, अशोक, बिंबिसार, इसके अलावा है कनिष्क। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे अशोक। अशोक के समय यहाँ पे किया गया था। लोमस ऋषि गुफा, जिसे लोमस ऋषि की कुटिया भी कहा जाता है, बिहार राज्य के जहानाबाद जहानाबाद जिले के बराबर, ये नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा, बराबर और नागार्जुनी पहाड़ियों में मानव निर्मित गुफाओं में से एक है। इसका निर्माण देखा जाए तो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में मौर्य साम्राज्य के जो शासक था यहाँ पे अशोक के द्वारा यहाँ पे निर्माण कराया गया था। गुफा के प्रवेश द्वार पे देखेंगे आप लोग तो झोपड़ी शैली का, बिल्कुल ही जैसे कि ऋषि मुनियों का आश्रय होता है, झोपड़ी शैली का अग्रभाग द्विज आकार का चैत्य जो है यहाँ पे, चैत्य जो है यहाँ पे मेहराव कह सकते हैं या फिर चंद्रशाला का सबसे पुराना अस्तित्व है जो सदियों से भारत प्रस्तर, तराश, वास्तुकला और मूर्ति कला सजावट की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस जिले में मां मुंडेश्वरी देवी मंदिर स्थित है? कैमूर, गया, चंपारण, इसके अलावा है नालंदा। इसका करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाएगा कैमूर में। कैमूर में मां मुंडेश्वरी देवी मंदिर भगवान शिव और शक्ति को समर्पित है। ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है किसको समर्पित है, तो भगवान शिव और शक्ति को समर्पित है। कैमूर जिले में देखा जाए तो 608 फीट की ऊंचाई पर यह मुंडेश्वर पहाड़ी में स्थित है। जैसा लिखा भी हुआ है यहाँ पे, मुंडेश्वर देवी मंदिर मुंडेश्वर की पहाड़ियों में स्थित है। मंदिर में देखा जाए यहाँ पे तो गणेश, सूर्य और विष्णु के देवता भी हैं। गणेश, सूर्य और इसके अलावा विष्णु, विष्णु के देवता भी हैं। मंदिर को देखा जाए तो दुनिया का सबसे पुराना कार्यात्मक मंदिर माना जाता है, क्योंकि यहाँ बिना किसी रुकावट के अनुष्ठान यहाँ पे चलते रहता है, अनुष्ठान चलते रहता है। मुंडेश्वर मंदिर वास्तुकला की देखा जाए तो उत्तर भारत में यहाँ पे हो जाएगा नागर शैली, पूछा जा सकता है। नागर शैली का सबसे पुराना मंदिर है। इस मंदिर के मध्य भाग में पंचमुखी, बहुत इंपॉर्टेंट है, पंचमुखी शिवलिंग भी स्थापित है। बिहार के किस क्षेत्र में मधुबनी चित्रकला का मधुबनी चित्रकला का अभ्यास किया जाता है? मिथिला, मगध, अंग, भोजपुर। यहाँ पे पूरा पूरा एरिया बताना है, बहुत ही आसान सा प्रश्न हो जाएगा। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए, मिथिला में मधुबनी चित्रकला का अभ्यास कर सकते हैं। या बहुत सारे जो चित्रकार हैं यहाँ पे मिथिला के क्षेत्र में यहाँ पे, ठीक है, बिलोंग करते हैं, मिथिला के क्षेत्र से बिलोंग करते हैं। इसी को यहाँ पे मिथिला पेंटिंग के नाम से भी जाना जाता है, मिथिला पेंटिंग के नाम से भी जाना जाता है। मधुबनी चित्रकला में देखा जाए प्रयुक्त रंग आमतौर पे, आमतौर पे पौधों या फिर अन्य प्राकृतिक स्रोतों से, अन्य प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त होते हैं। मधुबनी चित्रकला के कुछ संदर्भ देखा जाए तो रामायण, रामायण महाकाव्य में भी पाए जा सकते हैं। सिरोखर शिलालेख किस शासक का है? बल्लाला सेना, धर्मपाल, गोपाल, इसके अलावा है यहाँ पे महिपाल। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए, बल्लाला सेना। बल्लाला सेना का सिरोखर शिलालेख एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक दस्तावेज है जो बंगाल के सेन राजवंश, बंगाल के सेन राजवंश, सेन राजवंश के बारे में जानकारी प्रदान करता है। बल्लाल सेना देखा जाए तो बंगाल क्षेत्र के सेन राजवंश का यह दूसरा शासक हुआ करता था, दूसरा शासक हुआ करता था। इसी के समय 1204 ईस्वी में बख्तियार खिलजी ने बंगाल पर आक्रमण किया और वर्तमान जो नदिया शहर के पास एक युद्ध में बल्लाल सेना को यहाँ पे क्या कर दिया, पराजित कर दिया, पराजित कर दिया। और उसी के बाद से देखेंगे तो बंगाल में सेन वंश का पतन हो गया और बंगाल दिल्ली सल्तनत के पूरी तरीके से नियंत्रण में आ गया, कंट्रोल में यहाँ पे आ गया। बहुत ही माइक्रो लेवल का प्रश्न है, पूछा जा सकता है bpsc के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ लड़ाई के दौरान कुंवर सिंह का समर्थक था? कुंवर सिंह का समर्थक था गणपत राय, अमर सिंह, रथभंजन सिंह, उपरोक्त में से एक से अधिक। इसमें देखा जाए करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी, उपरोक्त में से एक से अधिक, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे उनके समर्थकों में उनके भाई खुद जो कि काफ़ी फेमस नाम है अमर सिंह, उनके जो भतीजे थे जिनका नाम है यहाँ पे रथभंजन सिंह, ये हो जाएगा भतीजा, अमर सिंह यहाँ पे हो जाएंगे यहाँ पे भाई, और, और भतीजे में एक और है यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है, आ, हो जाएगा यहाँ पे गणपत राय, गणपत राय, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब रिलेशन में गणपत राय कौन था, थोड़ा प्रश्न चिन्ह आप लोग लगा देंगे, लेकिन ये दो लोग बिल्कुल श्योर हैं, भाई है अमर सिंह, इसके अलावा है यहाँ पे रथभंजन सिंह यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, भतीजा। इसके अलावा और भी हरिकिशन सिंह का भी नाम आता है। इसके अलावा देखा जाए डुमराव के राजा भी उनके काफ़ी करीबी थे, डुमराव के राजा काफ़ी उनके करीबी थे। जगदीशपुर के एक शाही उज्जैनिया राजपूत घर से कुंवर सिंह बिलोंग करते थे, जो वर्तमान में देखा जाए तो बिहार के भोजपुर जिला का, भोजपुर जिला का एक हिस्सा है। वह राजा शहबाज जादा सिंह और रानी पंचरतन कुंवर सिंह देवी के पुत्र थे। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दौरान देखा जाए तो 80 वर्ष की आयु में उन्होंने 5 जुलाई, ये डेट याद रखेंगे, 5 जुलाई अठारह को दानापुर में विद्रोह करने वाले सैनिकों की कमान संभाली। अपने अंतिम युद्ध में 23 अप्रैल 23 अप्रैल अठारह को जगदीशपुर के पास लड़ा और कुंवर सिंह ने कैप्टन ले ग्रेन के नेतृत्व वाली सेना पर जीत भी हासिल की हुई थी। गोला बारूद बनाने के लिए सोलह सोरा है यहाँ पे, जिसको साल्ट पीटर के नाम से भी जाना जाता है। मिट्टी एकत्र करने का कार्य किसे सौंपा गया था? किसे सौंपा गया था? नोनिया, मुंडा, गोरखा, इसके अलावा है पहाड़िया। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका उतना ही आसान जवाब जवाब हो जाएगा यहाँ पे नोनिया। बिहार में देखा जाए 1770 से लेके 1800 ईस्वी के बीच नोनिया विद्रोह के दौरान सबसे अधिक प्रभावित जो जिला हुआ करता था, जैसे कि देखा जाए सारण, सारण के साथ यहाँ पे हो जाएगा वैशाली, पूर्णिया, पूर्णिया, एक और है यहाँ पे तिरहुत का क्षेत्र, तिरहुत का क्षेत्र। इस काल में देखा जाए बिहार सोरा उत्पादन का प्रमुख केंद्र था। चूंकि देखिए जो सोरा था यहाँ पे, जो सोरा था यहाँ पे इसका प्रयोग बारूद बनाने के लिए किया गया था। और सोरा में देखेंगे तो साल्ट पीटर का मतलब सोरा को साल्ट पीटर भी कह सकते हैं, इसका इस्तेमाल गोरा बारूद बनाने में किया जाता था। इसमें देखेंगे तो सोरा के निर्माण का कार्य मुख्य रूप से नोनिया समुदाय के द्वारा, ये जो नोनिया जो कम्युनिटी है इसी के द्वारा किया जाता था। जो भी मध्यस्थ होते थे, बिचौलिया के रूप में समझ सकते हैं, नोनिया से ये लोग कम दामों पर सोरा खरीदते थे और उन्हें उच्च कीमतों पर कारखानों को बेचते थे, इस पर भारी मुनाफा कमाते थे। अब यही जो शोषण था, इनका मेहनताना इनको पूरी तरीके से मिल नहीं रहा था। इसी शोषण के कारण नोनिया ने अन्य व्यापारियों को कच्चा कह सकते हैं कि माल बेचना शुरू कर दिया। इसके परिणाम स्वरूप उन्हें कंपनी के उत्पीड़न का सामना करना पड़ा। भारत में देखेंगे, ठीक है, नोनिया जो कम्युनिटी है या फिर बिहार में देखेंगे तो इनको जैसे कि सोरा बनाना आता था, इसके अलावा यहाँ पे नमक बनाना भी आता था। इसके अलावा देखा जाए तो शिल्प उद्योगों पर भी नोनिया समुदाय का उस समय का अधिकार हुआ करता था, क्योंकि वे जानते थे कि किस तरीके से जो क्षारीय मिट्टी का प्रयोग करके, क्षारीय मिट्टी का प्रयोग करके इन सबको यहाँ पे बनाया जा सकता है। सोरा उत्पाद को ही देखा जाए अंग्रेजों द्वारा सोरा को व्हाइट गोल्ड, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, व्हाइट गोल्ड के नाम से जाना जाता था।
खरवार आंदोलन के संबंध में आंदोलन के प्रति पूर्ण श्रद्धा रखने वालों को क्या कहा जाता था? मेलूस, मेला बरागर, बबजिया, इसके अलावा है यहाँ पे सफाहोड़। सफाहोड़ इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी, सफाहोड़। खरवार आंदोलन के संबंध में आंदोलन के प्रति पूर्ण श्रद्धा रखने वालों को कहा जाता था सफाहोड़। खरवार आंदोलन की अगर हम लोग बात करें तो याद रखिएगा आप लोग भागीरथ मांझी का नाम। भागीरथ मांझी के नेतृत्व में अठारह सौ अड़सठ के खरवार आंदोलन का उद्देश्य था प्राचीन मूल्यों और आदिवासी परंपराओं को पुनः क्या करना है, यहाँ पे स्थापित करना है। इसके साथ ही वे भूमि संबंधी समस्याओं को सुधारने के अलावा देखा जाए तो सामाजिक कार्यों में शुद्धिकरण के भी वे प्रवर्तक थे। जैसे कि शराब, जो कि ट्राइब कम्युनिटी में बड़े मात्रा में सेवन किया जाता था, शराब आदि का इन लोगों के द्वारा विरोध किया गया था। आंदोलन के प्रति पूर्ण श्रद्धा रखने वालों को सफाहोड़ कहा जाता था और जो आंदोलन के प्रति श्रद्धा नहीं रखते थे उनको यहाँ पे कहा जाता था बबजिया। ध्यान रखिएगा, बबजिया कहा जाता था और जो आंदोलन के प्रति श्रद्धा रखते थे उनको यहाँ पे सफाहोड़ कहा जाता था। लापरवाह पुजारियों को, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मेला बरागर कहा जाता था इस आंदोलन को, ठीक है, इसीलिए सफाहोड़ आंदोलन कहा गया। तो तीनों नाम पूछा जा सकता है, कहीं से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। इसमें पूछा गया है कि पूर्ण श्रद्धा रखने वालों को क्या कहा जाता था, तो सफाहोड़। बिहार बंधु बिहार का पहला दैनिक हिंदी समाचार पत्र था। इसकी शुरुआत निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? गुरु प्रसाद सेन, सैयद हैदर हुसैन, मौलाना मजहरुल हकी, केशव राम भट्ट। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी, केशव राम भट्ट। केशव राम भट्ट। बिहार बंधु देख पा रहे हैं आप लोग, बिहार बंधु देखा जाए बिहार में मीडिया की जो शुरुआत है बिहार बंधु से हुई, जो वहां प्रकाशित होने वाला पहला हिंदी अखबार था। पूछा जा सकता है पहला हिंदू अखबार कौन था, तो यहाँ पे हो जाएगा बिहार बंधु। बिहार बंधु की जो स्थापना हुई थी 1872 में, 1872 में नाम दिया है यहाँ पे केशव राम भट्ट के द्वारा की गई थी, जो एक महाराष्ट्रियन ब्राह्मण थे जो बिहार शरीफ में यहाँ पे आकर बस गए थे। माना जाता है कि महाराष्ट्र से यहाँ आके बसे हुए थे। हिंदी भाषा के प्रति सम्मान की कमी के कारण बिहार और विशेष रूप से देखा जाए पटना में हिंदी पत्रकारिता उस समय बहुत कम प्रगति की, कम प्रगति की, उतना उल्लेखनीय इसका विकास नहीं हो पाया। कई हिंदी प्रकाशन नहीं चला या फिर लॉन्च होने से पहले ही ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। आप लोग कमेंट करेंगे पहला बिहार में अंग्रेजी समाचार पत्र किसके द्वारा चलाया गया था, किसके द्वारा चलाया गया था और उस समाचार पत्र का नाम क्या था।
अजंता की गुफाओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अजंता गुफा महाराष्ट्र के औरंगाबाद में सह्याद्री पर्वतमाला में मौजूद गुफाओं की एक श्रृंखला है। यहाँ चौंतीस गुफाएं हैं और यह आमतौर पर केवल बौद्ध धर्म के बारे में है। गुफा नंबर 26 अजंता की गुफाओं में बुद्ध के महापरिनिर्वाण का वर्णन करता है। यहाँ पे देखा जाए तो देखिए पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। यहाँ चौंतीस गुफाएं हैं, ये बिल्कुल देखिए कंफर्म नहीं है, क्योंकि यहाँ गुफाओं की संख्या यहाँ पे 29 है, 29 है, तो बी गलत हो जाएगा। गुफा नंबर 26 अजंता की गुफाओं में बुद्ध के महापरिनिर्वाण का वर्णन करता है, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी, ए और सी, ए और सी। चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पे अजंता गुफा महाराष्ट्र के औरंगाबाद में सह्याद्री पर्वतमाला में मौजूद गुफाओं की एक श्रृंखला है, बिल्कुल बताया था मैंने, करेक्ट है यहाँ पे। दूसरा यहाँ पे जो मैंने बताया था कि चौंतीस गुफा है, इसमें उनतीस गुफाएं हैं, उनतीस गुफाएं हैं, जिनमें यहाँ पे 25 गुफाओं का उपयोग आवासीय गुफा के रूप में और अन्य चार गुफाओं का उपयोग प्रार्थना या फिर कह सकते हैं कि चैत्य हॉल के लिए किया जाता है। तो 25 यहाँ पे हो जाएगा आवासीय, आवासीय और दूसरा हो जाएगा यहाँ पे चैत्य, चैत्य। तो आप लोग तीनों में कंफ्यूजन मत करिएगा। पहला तो है यहाँ पे चैत्य, इसके अलावा यहाँ पे है बिहार, इसके अलावा होता है एक यहाँ पे होता है स्तूप। तो स्तूप तो आपको पता होता है, ठीक है, जिसमें ठीक है बुद्ध के अवशेषों को या फिर उनसे संबंधित लोगों के यहाँ पे जो भी अवशेष होता है थोड़ा बहुत, ठीक है, बाल हो गया, नाखून हो गया, सब रखा जाता है। बहुत पवित्र स्थान है बुद्ध लोगों के लिए। बिहार भिक्षुओं का निवास स्थान होता है। अब इसी बिहार के अंतर्गत देखेंगे तो छोटा एक चैत्य भी बनाया जाता है, छोटा स्तूप के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। तो यही है यहाँ पे प्रार्थना या चैत्य हॉल के लिए किया जाता है, तो इसीलिए बी गलत हो जाएगा। इसमें देखेंगे तो उनतीस गुफाओं में से पांच का जो विकास है हीनयान बौद्ध धर्म के दौरान हुआ, हीनयान बौद्ध धर्म के दौरान हुआ, जबकि शेष दो का जो विकास है, दो गुफा का जो विकास है महायान बौद्ध धर्म के दौरान हुआ। चीनी बौद्ध यात्री फाह्यान और ह्वेनसांग ने भी अजंता की गुफाओं का उल्लेख किया हुआ है। बाकी सी अपने आप में करेक्ट है। गुफा नंबर 26 बुद्ध का महापरिनिर्वाण से संबंधित है। निम्नलिखित में से किस शासक का उल्लेख प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हो में राजा मिलिंद के रूप में किया गया है? मिनांडर, डेमेट्रियस, अलेक्जेंडर, इसके अलावा है यहाँ पे यूक्रेटाइडस, यूक्रेटाइडस। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए, मिनांडर। मिलिंद पन्हो एक बौद्ध ग्रंथ है। देखा जाए तो लगभग 1000 ईसा पूर्व, 1000 बीसी से लेके 200 बीसी के बीच, 200 बीसी के बीच टाइम पीरियड इसका माना जाता है। इसमें देखेंगे तो भारतीय बौद्ध जो ऋषि है नागसेन, नागसेन और दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व के भारत यूनानी जो राजा है, ठीक है, मिनांडर प्रथम, मिनांडर प्रथम, ध्यान रखिएगा, मिनांडर प्रथम को ही यहाँ पे पाली में मिलिंद बोला गया, पाली में मिलिंद यहाँ पे बोला गया। इसी के बीच कह सकते हैं कि आ, सागला में एक क्षेत्र का नाम है सागला, इसी सागला को वर्तमान में सियालकोट के नाम से भी जाना जाता है। सियालकोट में हुए संवाद का पूरा का पूरा संग्रह है। मिलिंद प्रहों को जो बौद्ध धर्म में कहा जाता है कि ठीक है, बहुत ही मतलब विहित माना जाता है, जिसे खुद्दक निकाय की पुस्तक के भाग के रूप में भी शामिल किया गया है। आगे चल के यहाँ पे देखेंगे कैनन, कैनन के चीनी महायान अनुवादक के हिस्से के रूप में एक संक्षिप्त संस्करण भी इसमें शामिल है। पल्लव साम्राज्य के संदर्भ में कालानुक्रमिक क्रम में निम्नलिखित पल्लव राजाओं की यहाँ पे व्यवस्था कीजिए, ठीक है, अरेंज करना है। नंबर वन यहाँ पे नरसिंह वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन द्वितीय या राजसिम्हा भी बोला जाता है, महेंद्र वर्मन प्रथम, नंदी वर्मन द्वितीय। तो पल्लव और चालुक्यों की जो लंबे समय तक जो कह सकते हैं कि आपसी जो संघर्ष था वो तो चल ही रहा था। अब उसी से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट शासक है, ठीक है, उनके टाइम पीरियड को आपको अरेंज करना है। इसमें देखा जाए तो सबसे पहले तो हो जाएगा यहाँ पे महेंद्र वर्मन प्रथम, महेंद्र वर्मन प्रथम। टाइम पीरियड है इसका 600 से लेके 630 ईस्वी तक शासन किया। महेंद्र वर्मन प्रथम अपने शुरुआती दौर में जैन धर्म का अनुयायी हुआ करता था। वह गुफा मंदिरों का एक महान निर्माणकर्ता के रूप में भी मौजूद था। उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा नरसिंह वर्मन, महेंद्र वर्मन के बाद यहाँ पे हो जाएगा नरसिंह वर्मन प्रथम है यहाँ पे 630 से लेके लगभग छह सौ अड़सठ ईस्वी तक। इसी के द्वारा वहाँ पे वतापी कोंडा का उपाधि धारण किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, वतापी कोंडा की उपाधि यहाँ पे धारण किया गया था। वेनसांग इसी के समय देखेंगे पल्लव की राजधानी जो हुआ करती थी कांचीपुरम आया हुआ था। पूछ सकता है यहाँ पे कांचीपुरम किस शासक के दौरान आया हुआ था? नरसिंह वर्मन के दौरान आया हुआ था। नरसिंह वर्मन प्रथम है। अब बीच में देखेंगे यहाँ पे कुछ गैप आपको दिखाई देगा, जैसे कि आ, कह सकते हैं आप नरसिंह वर्मन प्रथम का उत्तराधिकारी महेंद्र वर्मन द्वितीय और परमेश्वर वर्मन यहाँ पे प्रथम हुआ करता था। अब उसके बाद से देखेंगे यहाँ पे तो आएगा नरसिंह वर्मन द्वितीय, नरसिंह वर्मन द्वितीय यहाँ पे, ठीक है। इसी को राजसिम्हा भी बोला जाता है, इसे राजसिम्हा के नाम से भी जाना जाता है। इसी के समय देखेंगे यहाँ पे तो ममल्लापुरम में समुद्र तट पर मंदिर और कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है। कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर, इसके अलावा ठीक है मामलमपुरम में या फिर ममल्लमपुरम में समुद्र तट पर मंदिर इसी के समय यहाँ पे बनाया गया था। अब लास्ट में यहाँ पे हो जाएगा नरसिंह वर्मन द्वितीय के उत्तर उत्तराधिकारी के रूप में यहाँ पे हो जाएगा परमेश्वर वर्मन द्वितीय और नंदी वर्मन द्वितीय, तो चौथे में यहाँ पे ये नाम आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखा जाए अरेंज करने पे हमें जो प्राप्त होगा three one three one two और फोर, करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। शासक विजयालय के उत्तराधिकारियों द्वारा दक्षिण और उत्तर में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को चोल साम्राज्य का चोल साम्राज्य का हिस्सा बनाया गया था? पल्लव और चेरा है, पांड्यन और पल्लव है, राष्ट्रकूट और चेरा है, वका वाकाटक और यहाँ पे हो जाएगा सातवाहन, वाकाटक और यहाँ पे हो जाएगा सातवाहन। देख पा रहे हैं यहाँ पे विजयालय से विजयालय से संबंधित है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को चोल साम्राज्य का हिस्सा बनाया गया था? तो चोल देखिए बहुत कह सकते हैं कि दक्षिण भारत में काफ़ी उनका महत्वपूर्ण स्थान है। उन लोगों के द्वारा पल्लव को, इसके अलावा पांड्य पांड्यन और ठीक है जो पल्लव क्षेत्रों को ठीक है हिस्सा बनाया गया था, अपना साम्राज्य विस्तार किया गया था। अब इसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि देखा जाए विजयालय के उत्तराधिकारियों ने विजय प्राप्त करके राज्य की सीमाओं का यहाँ पे विस्तार किया, इसके आकार और शक्ति में वृद्धि की। दक्षिण और उत्तर के, जैसे देखेंगे यहाँ पे इधर हो जाएगा उत्तर और नीचे हो जाएगा यहाँ पे दक्षिण। यहीं पे देखेंगे तो पल्लव और पांड्यन क्षेत्रों में, पल्लव और पांड्यन क्षेत्रों में राज्य में यहाँ पे विस्तार किया हुआ था। जैसे उत्तर में देखा जाए गोदावरी, उत्तर में यहाँ पे गोदावरी और दक्षिण में यहाँ पे कृष्णा नदी बेसिन, इसके अलावा यहाँ पे कोंकण तट, लक्षद्वीप के अलावा पूरा मालाबार तट यहाँ पे हो जाएगा। पश्चिमी क्षेत्रों पे विशेष बल दिया गया था। और देखा जाए ठीक है मालदीव चोल साम्राज्य के सभी हिस्से हुआ करते थे। उनके पुत्र जो नाम था यहाँ पे आदित्य चोल, आदित्य चोल प्रथम ने उनका कह सकते हैं कि आ, साथ दिया और आगे चल के इसी के द्वारा आदित्य चोल प्रथम के द्वारा एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया गया। इसी को इंपीरियल चोल साम्राज्य भी बोला जाता है। पूछा जा सकता है आदित्य चोल के द्वारा किस साम्राज्य का निर्माण किया गया, तो इंपीरियल चोल, इंपीरियल चोल साम्राज्य का निर्माण किया गया। राजपूत राज्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
राजपूत समाज का आधार वंश था, राजपूत समाज का आधार वंश था, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। भूमि, परिवार और सम्मान से लगाव राजपूतों की विशेषता थी, यह भी बिल्कुल करेक्ट है। राजपूत शासक ने केवल हिंदुओं को संरक्षण दिया, हिंदुत्व को संरक्षण दिया। और मैं आप लोगों को बार बार बताता हूँ, केवल जब भी लगा है, बिल्कुल आप श्योर नहीं है तो अधिकतर मामलों में आप इसे गलत लगाएं। 99% मामलों में आपको गलत ही लगाना है। केवल दिया है तो गलत यहाँ पे होगा ही होगा। राजपूत शासकों ने केवल हिंदुत्व को संरक्षण दिया, ये दरअसल पूरी तरीके से गलत है। अब यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं राजपूत राज्यों के संदर्भ में। देखा जाए यहाँ पे परिहार साम्राज्य, परिहार साम्राज्य के टूटने के साथ कई राजपूत राज्य अस्तित्व में आए। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण जैसे कि यहाँ पे कन्नौज का गढ़वाल, कन्नौज का गढ़वाल, मालवा का यहाँ पे हो जाएगा परमार, नाम भी आप लोग से मतलब सुनते रहिए, ठीक है। इसके अलावा मालवा का परमार और अजमेर का यहाँ पे हो जाएगा चौहान, अजमेर का हो जाएगा चौहान, सब यहाँ पे अस्तित्व में आए। देश के विभिन्न हिस्सों में अन्य छोटे राजवंश जैसे आधुनिक जबलपुर के आसपास का क्षेत्र, बहुत सारा क्षेत्र जैसे बुंदेलखंड, कलचुरी हो जाएगा, गुजरात के चालुक्य और दिल्ली के सब तोमर थे। इस प्रकार देखा जाए राजपूत समाज का आधार वंश था, तो इसमें कहना कोई गलत नहीं होना चाहिए। भूमि, परिवार और सम्मान से लगाव राजपूतों की विशेषता थी। यहाँ पे सम्मान यहाँ पे जो लगा हुआ है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज लगा हुआ है, इसको आपको ध्यान में रखना है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। उस समय देखा जाए अधिकांश राजपूत शासक हिंदू के समर्थक थे, हालांकि उनमें से कुछ ने जैन धर्म को जैन धर्म को संरक्षण भी दिया हुआ था। इसके अलावा ब्राह्मण और मंदिरों को भरपूर दान और भूमि का अनुदान भी किया हुआ था। इस प्रकार देखा जाए तो तीन जो स्टेटमेंट है गलत हो जाएगा, करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे केवल और केवल एक और दो। अकबर के नवरत्न के बारे में इनमें से कौन सा कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? नंबर वन है यहाँ पे अबुल फजल, वह अकबर के वजीर थे और अकबर के शासनकाल में अकबर नामा के लेखक थे। अबुल फजल यहाँ पे दिया हुआ है, अबुल फजल दिया हुआ है, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। राजा मानसिंह कह रहा है कि अकबर के वित्त मंत्री थे, ये तो गलत हो जाएगा ना यहाँ पे। राजा मानसिंह देख पा रहे हैं यहाँ पे, जो राजा कह सकते हैं कि भारमल था उसका पोता कह सकते हैं, मतलब जो जोधा थी यहाँ पे उसका भतीजा हो जाएगा, भतीजा हो जाएगा। तो अकबर का वित्त मंत्री ये तो नहीं हो जाएगा, टोडरमल फिर होगा, ठीक है, तो बी यहाँ पे गलत हो जाएगा। इसके अलावा अब्दुल रहीम खान खाना ये कवि था, अकबर के भरोसेमंद देखभाल करने वाले बेटे बैरम खान के पुत्र था। मुल्ला दो प्याजा वह मुगल सम्राट अकबर के मुख्य सलाहकारों में से एक था। बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ध्यान रखिएगा, मुल्ला दो प्याजा। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं राजा मान सिंह का। देखा जाए वह अंबर का राजकुमार था, अंबर का राजकुमार था। अकबर की सेना में एक भरोसेमंद सेनापति के रूप में मौजूद था और अकबर के कह सकते हैं कि उसका भी भतीजा ही होगा, ठीक है, उसके ससुर भारमल का पोता था। राजा मानसिंह अकबर के सैन्य कमांडरों में सबसे आगे हुआ करता था। इसको यहाँ पे सात सौ देख पा रहे हैं, सात सॉरी सात हजार मनसबदारी यहाँ पे मिला हुआ था और लाहौर में हाकिम को आगे बढ़ने से रोकने सहित कई मोर्चे पर देखा जाए अकबर की सहायता करता था। वह अफगानिस्तान का मुगल वायसराय भी था, मुगल वायसराय भी था अफगानिस्तान के क्षेत्रों की तरफ, क्योंकि ये राजस्थान है, ठीक है, तो पश्चिमी क्षेत्रों पर पूरा पूरा जो कह सकते हैं कंट्रोल यही करता था। इसके अलावा देखा जाए बिहार, उड़ीसा, दक्कन के अभियानों का नेतृत्व किया और बंगाल का क्या था, ये वायसराय भी था। पश्चिम और यहाँ पे बंगाल, ठीक है, पश्चिम और यहाँ पे हो जाएगा बंगाल। निम्नलिखित में से कौन मराठा साम्राज्य में शाही समारोहों का प्रमुख हुआ करता था? मजुमदार, चिटनिस, वाक्यानवीस, इसके अलावा है दबीर। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है यहाँ पे। मराठा साम्राज्य में शाही समारोह का जो प्रमुख हुआ करता था उसको यहाँ पे बोला जाता था दबीर, ध्यान रखिएगा दबीर। अब मराठों की बात आ रही है तो हम लोग शिवाजी की भी चर्चा कर लेते हैं। शिवाजी का टाइम पीरियड की बात करें तो 1627 से लेके 1627 से लेके यहाँ पे हो जाएगा 1680 के बीच। इनका जो प्रशासन था दक्कनी राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था के साथ साथ मुगल प्रशासनिक ढांचे से भी प्रभावित था। उनका मुख्य जो उद्देश्य था कि अपने प्रजा को अपने प्रजा को उत्पीड़न और अत्याचार से बचाना और समृद्धि और खुशहाली लाना था। देखा जाए सोलह सौ चौहत्तर में सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी ने रायगढ़ में रायगढ़ में राज तिलक कराया और छत्रपति तथा हिंदू व ठीक है कह सकते हैं कि धर्मोद्धारक की उपाधि भी धारण की। प्रशासनिक मामलों में देखा जाए, प्रशासनिक मामलों में संचालन के लिए राज्य मंत्रियों की एक परिषद होती थी जिसे अष्ट प्रधान, बहुत इंपॉर्टेंट है, अष्ट प्रधान कहा जाता था और प्रत्येक मंत्री शासक के प्रति उत्तरदायित्व होते थे। मंत्री विभिन्न मुद्दों पर अपनी सलाह दे सकते थे, लेकिन शिवाजी इसके लिए बाध्य नहीं था। प्रसिद्ध पेंटिंग लखनऊ की राहत ब्रिटिश रक्षकों का जश्न बनाती है और भारतीय विद्रोहियों को खराब रोशनी में दिखाती है। इसके चित्रकार कौन है? Thomas Jones Barker, Joseph Noel Paton, Punch, इसके अलावा है यहाँ पे विलियम हॉजेस, विलियम हॉजेस। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए, थॉमस जोन्स बार्कर। तो यहाँ पे आपको समझना है, देखेंगे तो जब ब्रिटिशरों का यहाँ पे भारत पे कंट्रोल हुआ करता था, तो जिस प्रकार से ब्रिटिश नीतियाँ थी, दमनकारी थी पूरी तरीके से, तो स्वाभाविक सी बात है कि इसका रिटेलिएशन होगा ही होगा, विद्रोह यहाँ पे होगा ही होगा। देखेंगे बहुत सारे भारतीयों के द्वारा जब भी यहाँ पे विद्रोह किया जाता था तो उनके घरों को जलाया, मारा, काटा जाता था, ऐसे आप कह सकते हैं। तो अब उसी में ये प्रश्न को यहाँ पे पूछा जा रहा है कि अब भारतीयों को एज ए विलेन यहाँ पे दिखाया जाता था और जब भी यहाँ पे विद्रोह किया जाता था या फिर अंग्रेजों को मारा जाता था तो कोई ना कोई यहाँ पे आता था सुपरमैन बन के, सुपरमैन बन के आता था और फिर इसको यहाँ पे बचाने की कोशिश करता था। उसी प्रकार का एक कॉन्सेप्ट है, ध्यान रखिएगा, थॉमस जोन्स बार्कर के द्वारा। अब हीरो को है यहाँ पे तो एकदम होता है ना, सामने फ्रंट लाइन में दिखाएगा, लाइटदार चित्र के रूप में दिखाया जाएगा और भारतीयों को बिल्कुल ठीक है पीछे दिखाया जाएगा, भीड़ के रूप में दिखाया जाएगा। तो यही इसका मूल यहाँ पे थीम है। देखा जाए ब्रिटिश तस्वीरें विभिन्न प्रकार की यहाँ पे छवियां पेश करती है, छवियां पेश करती है जो विभिन्न भावनाओं और प्रतिक्रियाओं की एक श्रृंखला को उकेरने के लिए होती है। उनमें से कुछ देखा जाए उन ब्रिटिश नायकों का स्मरण कराते हैं जिन्होंने अंग्रेजों को बचाया और विद्रोहियों का दमन किया। इसी तरीके से देखा जाए उन्नीस सौ उनसठ में, सॉरी अठारह सौ उनसठ में थॉमस जॉन बार्कर द्वारा चित्रित लखनऊ की राहत, नाम ही यहाँ पे देख पा रहे हैं, लखनऊ की राहत इस प्रकार के एक उदाहरण है। जब विद्रोही सेना ने लखनऊ को घेर लिया तो लखनऊ के आयुक्त उस समय हुआ करता था हेनरी लॉरेंस। हेनरी लॉरेंस ने ईसाई आबादी को इकट्ठा मैंने इकट्ठा किया और भारी भारी किलेबंदी यहाँ पे ठीक कह सकते हैं कि आ, कराना शुरू कर दिया, किले को घेरवाना करना शुरू कर दिया। लेकिन लॉरेंस मारा गया और कर्नल इंग्लिश की कमान में निवास की यहाँ पे रक्षा जारी रही। अब यही आपको समझना है कि कैनवास के केंद्र में देखेंगे तो ब्रिटिश जो नायक जो उस समय हुआ करता था जिसने सेव किया था, और कह सकते हैं कि कैम्बेल, आउट्रम, हेवलॉक ये सब थे यहाँ पे। और बार्कर की पेंटिंग कैम्बेल के प्रवेश के क्षण का यहाँ पे जश्न मनाते हुए नजर आती है। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्य थे? फिरोज शाह मेहता, मौलाना अबुल कलाम आजाद, दादा भाई नौरोजी, आनंद मोहन बोस। आनंद मोहन बोस राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्य थे। अब इसमें देखेंगे तो एक नाम मिल रहा है मौलाना अबुल कलाम आजाद, ये तो बिल्कुल यहाँ पे नहीं होगा, बाकी सारा करेक्ट उत्तर होगा, अर्थात one three four, one three four correct उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो गठन हुआ था।
अठारह सौ पचासी में होम हो गया, एक अंग्रेज और एक सेवानिवृत्त सिविल सेवक के द्वारा किया गया था और उस समय वायसराय था यहाँ पे डफरिन, इसका भी नाम बार बार पूछा जाता है। डफरिन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। स्थापनाओं के दौरान महत्वपूर्ण नेता थे, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट नेता का नाम आपको ध्यान में रखना है, जैसे कि नंबर वन यहाँ पे हो जाएगा दादा भाई नौरोजी, इसके अलावा बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी, आनंद मोहन बोस, आनंद मोहन बोस, आरसी दत्त, आरसी दत्त, फिरोज शाह मेहता, इसके अलावा हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले, जी सुब्रमण्यम अय्यर, दिनशा वाचा, दिनशा वाचा, महादेव गोविंद रानाडे, इसके अलावा हो जाएगा मदन मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय। ये सारे देख पा रहे हैं यहाँ पे जितने भी नाम यहाँ पे देखने के लिए मिल रहे हैं आपको, सभी उदारवादी नाम ही है, तो इसे भी आपको ध्यान में रख के चलना है। स्वदेशी आंदोलन के दौरान गठित स्वदेश बांधव समिति के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? इसकी स्थापना अश्विनी कुमार दत्त ने की थी, बिल्कुल करेक्ट है। इसने मध्यस्थता समितियों के माध्यम से कई विवाद का निपटारा भी किया, बिल्कुल सही है। ब्रिटिश अधिकारी वर्ग आमतौर पर उनकी गतिविधियों से चिंतित नहीं था। अब देख पा रहे हैं यहाँ पे इतना बड़ा मूवमेंट हो रहा है और ब्रिटिशर चिंता नहीं रहेंगे तो अपने आप में स्टेटमेंट ही गलत है, इसीलिए कह रहा है कि कौन सा कथन सही नहीं है। करेक्ट उत्तर यही होगा सी। यह क्षेत्र के मुसलमान किसानों के बीच मुख्य रूप से बड़े पैमाने पर जन समूह उत्पन्न करने में सक्षम था, ये भी बिल्कुल सही है। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे स्वदेश, देख पा रहे हैं स्वदेश बांधव समिति के बारे में। इसकी स्थापना अश्विनी कुमार दत्त के द्वारा की गई थी। इसने विवादों को स्थानीय स्तर पर निपटाने के लिए मध्यस्थता समितियों का गठन किया हुआ था। ब्रिटिश अधिकारी देखा जाए वास्तव में उनकी गतिविधियां और ग्रामीण जनता के बीच उनकी बढ़ती लोकप्रियता से चिंतित थे। समितियों ने देखा जाए जादुई लालटेन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जादुई लालटेन व्याख्यान और स्वदेशी गीतों के माध्यम से स्वदेशी संदेशों को गांव-गांव तक पहुंचाया। इसने सदस्यों को शारीरिक और नैतिक प्रशिक्षण दिया और अकाल एवं महामारी के दौरान सामाजिक कार्य भी किया। इस समिति की गतिविधियों के माध्यम से देखा जाए तो मुस्लिम किसानों के बीच एक अद्वितीय जन समूह उत्पन्न करने में सक्षम हुआ। 1909 के मार्ले मिंटो सुधार के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों में से कौन से सही है?
इसने भारत में एक प्रकार की जवाबदेह सरकार की स्थापना की। क्या लग रहा है कि जवाबदेह सरकार की स्थापना हुई थी? ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। मार्ले मिंटो सुधारों ने देश के लोगों को वास्तविकता के बजाय एक छलावा दिया, बिल्कुल सही है। द्वैत शासन लगा। इसने भारत के विभाजन के लिए बीज भी बोया, बिल्कुल सही है। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व को पूरी तरीके से यहाँ पे दिया गया। तो इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। करेक्ट उत्तर यहाँ पे आपको पता होना चाहिए सी, दो और तीन, दो और तीन। मार्ले मिंटो द्वारा यह स्पष्ट किया गया था कि भारत औपनिवेशिक स्वशासन के लिए एक अच्छा उम्मीदवार नहीं था। उन्होंने भारत में एक जवाबदेह सरकार के गठन का विरोध किया, तो ये गलत हो जाएगा। सुधारों ने देखा जाए तो वास्तव में भारतीयों की बढ़ती एकता को रोकने के लिए कांग्रेस की स्थापना हो चुकी थी। भारत की बढ़ती एकता को रोकने के लिए एक उपकरण के रूप में पृथक निर्वाचक मंडल, पृथक निर्वाचक मंडल का उपयोग करने का यहाँ पे, ठीक है, कह सकते हैं कि मांग किया हुआ था। चुनाव प्रक्रिया बहुत ही अप्रत्यक्ष तरीके से थी। वे निर्वाचक मंडल द्वारा चुने गए थे जो स्थानीय निकाय द्वारा चुने गए थे। इन सुधारों ने देखा जाए तो लोगों की वास्तविकता के बजाय छलावा दिया। यहाँ पे द्वैत नहीं था, ठीक है, वो तो मोंटेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार में आएगा, मैंने गलत बोल दिया था, ठीक है, इसको आप लोग करेक्शन कर लेंगे। इन सुधारों ने लोगों को वास्तविकता के बजाय छलावा दिया और पृथक निर्वाचन की स्वीकृति ने भारत के विभाजन की नींव रख दी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कारण माना जाता है 1909 का मार्ले मिंटो सुधार। मार्ले यहाँ पे भारत सचिव हुआ करता था और मिंटो यहाँ पे था वायसराय। निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से कौन फांसी से बच निकला और उसे आजीवन कारावास और उसे आजीवन कारावास यहाँ पे दिया गया, कौन था? सचिंद्रनाथ सन्याल, खुदीराम बोस, सूर्या सेन, इसके अलावा है तारकेश्वर दत्त। करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए, सचिंद्रनाथ सन्याल। सचिंद्रनाथ सन्याल के बारे में बात करें तो वह Hindustan Republic Association, Hindustan Republic Association के संस्थापक सदस्यों में से एक थे और उन्होंने बंदी जीवन, बहुत इंपॉर्टेंट है, बंदी जीवन पुस्तक भी लिखी। वह फांसी से बच गए और उन्हें आजीवन कारावास की सजा दी गई थी। उसके बाद बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे खुदीराम बोस की। प्रफुल्ल चाकी की मदद से उन्होंने जज, ठीक है, मतलब जज किंग्सफोर्ड को मारने का प्रयास किया। 1908 में मुजफ्फरपुर साजिश के रूप में भी जाना जाता है, जो कि आगे चल के 18 वर्ष की आयु में उनको यहाँ पे 11 अगस्त, डेट याद रखेंगे, 11 अगस्त 1908 को यहाँ पे फांसी दे दिया गया। इसके बाद यहाँ पे सूर्य सेन, सूर्या सेन भी है। उन्होंने 1930 में ब्रिटिश राज के खिलाफ चटगांव शस्त्रागार पर हमला किया। उन्होंने भारतीय गणतंत्र सेना नाम से एक सेना का गठन किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, भारतीय गणतंत्र सेना नाम से एक सेना संगठित किया।
1935 के बिल की संयुक्त संसदीय समिति के अध्यक्ष, जिनके कारण 1935 के भारत सरकार अधिनियम का निर्माण हुआ, डैश डैश थे, क्या थे? लॉर्ड लिनलिथगो है, इसके अलावा जेम्स मैकडोनाल्ड है, विंस्टन चर्चिल है, इसके अलावा यहाँ पे क्लेमेंट एटली है। 1935 के बिल की बात यहाँ पे की जा रही है। अब उसमें देखेंगे तो करेक्ट उत्तर तो सिंपल है, लॉर्ड लिनलिथगो है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा लॉर्ड लिनलिथगो है। भारत सरकार अधिनियम 1935 की हम लोग पृष्ठभूमि की चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि भारत सरकार अधिनियम 1935 में ब्रिटिश संसद द्वारा पारित किया गया था और उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ सैंतीस में यह प्रभाव में आया हुआ था। यह लॉर्ड लिनलिथगो के नेतृत्व वाली एक संयुक्त प्रवर समिति की रिपोर्ट पर आधारित था, जिसने ब्रिटिश संसद के दोनों सदनों की यहाँ पे स्थापना की हुई थी। इसीलिए यहाँ पे ध्यान रखिएगा, पहला ही स्टेटमेंट क्या होगा, सही होगा। रिपोर्ट बदले में देखा जाए श्वेत पत्र, श्वेत पत्र की संयुक्त समिति की जांच का परिणाम था। संवैधानिक प्रस्तावों की एक योजना देखा जाए, जैसे कि गोलमेज सम्मेलन के तुरंत बाद यहाँ पे तैयार किया गया था। तो ये बीच में गोलमेज सम्मेलन के साथ साथ जो यहाँ पे साइमन कमीशन था उसको भी यहाँ पे आधार बनाया गया था। क्रिप्स मिशन के आधिकारिक कांग्रेस वार्ताकार निम्नलिखित में से कौन थे? महात्मा गांधी और सरदार पटेल, आचार्य जे बी कृपलानी और सी राजागोपालाचारी, पंडित नेहरू और मौलाना आजाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और रफ़ी अहमद, रफ़ी अहमद किदवई। करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी, पंडित नेहरू और मौलाना आजाद। क्रिप्स मिशन के साथ चर्चा कर लेते हैं हम लोग। जवाहरलाल नेहरू और मौलाना आजाद क्रिप्स मिशन के आधिकारिक वार्ताकार थे। 11 मार्च, ये डेट आपको ध्यान रखना है, 1942 को चर्चिल ने घोषणा किया कि ब्रिटिश सरकार भारत के राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के लिए एक योजना तैयार कर चुकी है और सर स्टैफोर्ड क्रिप्स को भारत भेजा जाएगा। अब यही है देखेंगे, सर क्रिप्स ब्रिटिश कैबिनेट के भी सदस्य थे और उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का सक्रिय समर्थन किया हुआ था। क्रिप्स मिशन ने भारत के अन्य प्रांतों के लिए एक अलग संविधान, अलग संविधान प्रदान किया, जिसका छिपा हुआ लक्ष्य था कि भारत के टुकड़ों में विभाजित करना था। और यह प्रस्ताव देखा जाए तो भारत के राष्ट्रीय एकता के सिद्धांत के खिलाफ था, फेल होना ही होना था। 1945 की वेवेल योजना के विषय में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? वेवेल योजना के विषय में कार्यकारी परिषद में मुसलमानों का एक तिहाई प्रतिनिधित्व होना था। अब देख पा रहे हैं अपने आप में कितना कांग्रेस के रहते हुए यहाँ पे मुसलमानों का एक तिहाई प्रतिनिधित्व, ये अपने आप में गलत है, यही हो जाएगा करेक्ट उत्तर, सही नहीं है। अंत में इसे मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों ने स्वीकार नहीं किया, बिल्कुल ठीक है, आ, सही है, सही है, ध्यान रखिएगा, लेकिन ये कह रहा है कि सही नहीं है तो करेक्ट उत्तर ये होगा।
एक प्रस्ताव युद्ध के बाद भारत को डोमिनियन का दर्जा था। वायसराय और कमांडर इन चीफ को छोड़कर वायसराय की कार्यकारी परिषद के सभी सदस्य भारतीय होने थे। तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है। यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे 1945 की वेवेल योजना 14 जून को 14 जून को वेवेल ने सभी कांग्रेस वर्किंग कमेटियों के सदस्यों को रिहा करने का आदेश दिया और एक नई कार्यकारी परिषद की स्थापना के लिए बातचीत का यहाँ पे प्रस्ताव रखा हुआ था, जो खुद वायसराय और कमांडर इन चीफ को छोड़कर पूरी तरीके से, ठीक है, मैंने देखा जाए भारतीय होगी, दो ही लोग इसमें बाहर के लोग होंगे, विदेशी लोग होंगे। अब इसमें देखा जाए तो देखिए हिंदू और मुसलमानों का समान प्रतिनिधित्व होगा, कार्यकारी मौजूदा संविधान के अंतर्गत कार्य करेगा। और ये भी आपको ध्यान रखना है कि युद्ध जीतने के बाद एक नया संविधान पर चर्चा के लिए यहाँ पे दरवाज़ा खुला रखा जाएगा। अब इतना ये लॉन्ग टर्म के लिए है कि युद्ध जीतने के बाद, अब यही आपको समझना है कि जिन्ना की असहिष्णु मांग लीग को सभी मुस्लिम सदस्यों को चुनने का पूरे अधिकार देने और यह कि कार्यकारी में एक तरह का सांप्रदायिक वीटो चाहिए, ये सब डिमांड थी यहाँ पे जिन्ना की, जिसमें मुसलमानों द्वारा दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता वाले फैसले का विरोध किया गया था, जिसके कारण वास्तव में देखा जाए तो वेवेल योजना पूरी तरीके से क्या हो गया, भंग हो गया। निम्नलिखित में से कौन से राज्यों की जोड़ी 1947 से 50 के बीच गठित नहीं हुई थी? त्रावणकोर और जोधपुर है, गुजरात और आंध्र प्रदेश, हैदराबाद और भोपाल, जोधपुर और हैदराबाद। तो कह रहा है उन्नीस सौ सैंतालीस से 50 के बीच गठित नहीं हुई थी, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे गुजरात और आंध्र प्रदेश, गुजरात और आंध्र प्रदेश। चूंकि यहाँ पे आपको समझना है कि 1960 में बॉम्बे को द्विभाषी राज्यों को दो अलग अलग राज्यों में विभाजित किया गया था। एक तो था यहाँ पे मराठी, मराठा बोलने वाले, महारा मतलब महाराष्ट्र हो जाएगा, और दूसरा यहाँ पे हो जाएगा गुजरात, गुजरात जो कि गुजराती भाषा वाले लोग, ठीक है। आंध्र राज्य अधिनियम, आंध्र प्रदेश राज्य अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ तिरपन मद्रास राज्य से तेलुगु भाषी क्षेत्रों को हटाकर, कहाँ से, मराठी, देख पा सॉरी तमिलनाडु, उस समय मद्रास के नाम से यहाँ पे जाना जाता था। मद्रास राज्य से तेलुगु भाषी क्षेत्रों को हटाकर आंध्र प्रदेश के रूप में जाने वाला पहला भाषाई राज्य बना और कुर्नूल आंध्र प्रदेश के यहाँ पे राजधानी बनी थी और गुंटूर में राज्य उच्च न्यायालय की स्थापना यहाँ पे की गई थी। उन्नीस सौ इक्यावन में देखेंगे भारत के 27 राज्यों को यहाँ पे चार भागों में विभाजित किया गया था, जैसे कि भाग ए, भाग बी, भाग सी, डी, और इसी में देखेंगे वर्तमान में जितने भी राज्य हैं सबको उसके अंतर्गत कैटेगराइज किया गया था। नेक्स्ट है यहाँ पे एका आंदोलन के संबंध में, यहाँ पे कुछ गलत मैंने कर दिया था यहाँ पे, ठीक है, आप लोग करेक्शन कर लीजिएगा।
एका आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? यह 1920 में शुरू हुआ था। इसे आंदोलन, इसे एकता आंदोलन के रूप में भी जाना जाता है। इसके अध्यक्षता मदारी पासी ने किया हुआ था, मदारी पासी ने किया हुआ था। कह रहा है 1920 में देखेंगे तो यह 1920 में शुरू नहीं किया गया था, यह किसान आंदोलन था। 1921 के अंत में देखा जाए हरदोई, बहराइच और सीतापुर, हरदोई, बहराइच और सीतापुर में ये आया हुआ था। तो पहला तो गलत हो जाएगा। इसे एकता आंदोलन के रूप में जाना जाता है, सही है। इसकी अध्यक्षता मदारी पारसी के द्वारा किया गया था, बिल्कुल करेक्ट है। शुरुआत में देखा जाए कांग्रेस और खिलाफत आंदोलन द्वारा स्थापित होने के बाद इसका नेतृत्व मदारी पासी ने किया। आंदोलन का मुख्य कारण था यहाँ पे अत्यधिक लगान। 1920 का जब दौर आ गया तो सबसे बड़ा फैक्टर है अत्यधिक लगान था, जो कुछ स्थानों पर घोषित किराए से देखा जाए तो 50% से भी ये अधिक हुआ करता था। लगान वसूल करने के लिए जिन ठेकेदारों को सौंपा गया था उनमें दमन और हिस्सेदार लगान की प्रथा ने भी इस आंदोलन में योगदान दिया हुआ था। किसानों ने किसानों ने देखेंगे तो जो भी ठेकेदार हुए थे और अंग्रेजों को लगान की अनुमानित राशि से अधिक भुगतान करने से इनकार कर दिया, जो आंदोलनों के प्रमुख लक्ष्यों में से एक था। वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में आयोजित बारडोली, बारदोली भी होता है, कहीं कहीं डोली भी लिखा रहेगा आपको, बारडोली सत्याग्रह की मुख्य मांग क्या थी? जोतने वालों को भू स्वामित्व का अधिकार प्रदान करना, वर्धित भू राजस्व की वापसी, असहयोग आंदोलन के दौरान गिरफ्तार किए गए राजनीतिक कैदी की रिहाई, किसानों का कर्ज माफ करना। देखिए पहला स्टेटमेंट गलत होगा, दूसरा ही यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे सही होगा। 1926 में शुरू हुआ जब अधिकारियों ने भू राजस्व में 30% की वृद्धि करने का यहाँ पे निर्णय लिया हुआ था। बिल्कुल ये भी चंपारण सत्याग्रह टाइप का है। कांग्रेस नेताओं ने इस मुद्दे पर जाने के लिए यहाँ पे बारडोली जांच समिति का गठन किया हुआ था। समिति ने राजस्व वृद्धि को पूरी तरीके से अनुचित पाया। बढ़े हुए भू राजस्व वापसी के लिए आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए यही अब आपका नाम आएगा वल्लभ भाई पटेल को बुलाया गया था। आंदोलन को संगठित करने के लिए पटेल ने देखा जाए जितना भी तालका हुआ करता था, तालुका में तेरह छावनियों या श्रमिकों के शिविरों की स्थापना की। बड़े मात्रा में लोगों ने पार्टिसिपेट किया, किसानों ने। और इसमें सबसे बड़ी खास बात थी कि, कि किसानों के साथ साथ महिलाओं पे भी फोकस दिया गया, महिला की लामबंदी पर विशेष बल दिया गया और बारडोली के महिलाओं ने उन्हें इसीलिए सरदार की उपाधि दी। तो इसी समय देखेंगे इनको यहाँ पे सरदार की उपाधि भी मिली। इसी को विस कह सकते हैं कि बारडोली सत्याग्रह को ही देखेंगे के एम मुंशी और लालजी नारनजी ने आंदोलन के समर्थन में बॉम्बे विधान परिषद से इस्तीफा दे दिया था, इस्तीफा दे दिया था के एम मुंशी और लालजी नारंगी। इसके अलावा नारंगी नहीं, ध्यान रखिएगा नारंजी।
सरकार ने एक समिति नियुक्त की जिसने पूरे मामले की जांच की और राजस्व वृद्धि को अनुचित पाया और हुआ भी, देखा जाए यहाँ पे, ठीक है, केवल कह सकते हैं कि कुछ ही प्रतिशत की वृद्धि के यहाँ पे सिफारिश की। लगभग देखा जाए 6.03, अब पहले कितना था यहाँ पे 30% की। निम्नलिखित में से किस भाषा समूह के लिए गांधीवादी श्री पोट्टी श्री रामुलु ने अलग राज्य की मांग करते हुए अनशन किया जिन पर उनकी मृत्यु हो गई? तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम। अभी मैंने मेंशन किया हुआ था, करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी, तेलुगु। क्योंकि देखा जाए, देखेंगे उस समय उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब भारत आज़ाद हुआ तो बहुत मतलब मुश्किल था भारत को यहाँ पे यूनाइट करना, एक साथ लेके चलना। और उसमें देखा जाए प्रधानमंत्री नेहरू और उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल दोनों भाषाई राज्यों के निर्माण के पूरी तरीके से खिलाफ थे। अब यही आपको दक्षिण में समझना है, क्योंकि यहाँ पे लैंग्वेज बहुत अधिक कॉम्प्लिकेटेड है, चार राज्य हैं, चार राज्यों में चार भाषाएं बोली जाती है, हिंदी वहाँ बहुत ही कम ही चलता है, तो समस्या थी यहाँ पे। जैसे कि कन्नड़, आ, इसके अलावा मलयालम, मराठी, सभी अपने अपने राज्य के लिए उत्सुक थे। हालांकि यही आपको समझना है कि मद्रास प्रेसिडेंसी के तेलुगु भाषा जिलों में सबसे मजबूत इसका विरोध हुआ और अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में पोट्टी श्रीरामुलु नामक एक अनुभवी कह सकते हैं कि गांधीवादी जो नेता थे, तेलुगु भाषियों के हितों की रक्षा के लिए आंध्र प्रदेश राज्य की गठन की मांग को लेकर भूख हड़ताल की और बावन दिनों के बाद, बावन दिनों के बाद उसी उपवास के कारण उनके यहाँ पे बावन नहीं होगा यहाँ पे मेरे ख्याल से अड़तालीस दिन है यहाँ पे, अड़तालीस दिन बाद इनकी यहाँ पे मृत्यु हो गई। इस प्रकार देखा जाए बहुत अधिक गवर्नमेंट पे प्रेशर आ गया और फाइनली एक अक्टूबर, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश को नया राज्य यहाँ पे बनाना पड़ा। भाषाई लेवल पे देखा जाए तो पहला राज्य आंध्र प्रदेश को ही बनाया गया। श्रृंगार शतक नामक ग्रंथ के रचयिता है कौन है यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भरत मुनि, भारावई, भर्तृहरि, इसके अलावा है भानुदत्त। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, भर्तृहरि। इसमें श्रृंगार पर देखा जाए तो हंड्रेड श्लोक है। इस कृति में कवि ने अवशेषों के सौंदर्य और मनोहर भावों का चित्रण किया है। इस सदी में कवि ने महिलाओं पे खास यहाँ पे फोकस किया है। हाव भाव, प्रकार, आकर्षण, शारीरिक फिटनेस पर बहुत विस्तृत से चर्चा की हुई है। देख पा रहे हैं यहाँ पे श्रृंगार पर सौ श्लोक है। भर्तृहरि संस्कृत साहित्य के नैतिकवादी कह सकते हैं कि ऋषि के रूप में प्रसिद्ध हुए। वह संस्कृत मुक्त काव्य परंपरा के एक प्रमुख कवि भी हैं। नाम है यहाँ पे, ठीक है, भर्तृहरि, ठीक है।